जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो बेटे अकाउंटिंग गुरु में अ, अभी हम लोग Accounting Principle पढ़ने जा रहे हैं और इसका आज देखा जाए तो लेक्चर नंबर थ्री है, हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Accounting Principle का। और इससे पहले जो लेक्चर हम लोग पढ़ चुके हैं इसमें थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं और फिर उसके बाद आगे के आज के इस पोर्शन को स्टार्ट करते हैं। अभी तक आप लोगों ने इसमें क्या-क्या पढ़ लिया है, कौन-कौन से कॉन्सेप्ट, कौन-कौन से प्रिंसिपल पढ़ लिए हैं, जिनमें सबसे पहले आपका बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट था, दूसरा आपका था अक्रूअल कॉन्सेप्ट था, तीसरा आपका कॉस्ट कॉन्सेप्ट था, फिर और आपका क्या था, डबल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट था। तो ये सारे कॉन्सेप्ट, ये चार कॉन्सेप्ट हम लोगों ने बहुत डिटेल में पढ़े हैं और अब आज हम लोग अपना नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पढ़ने जा रहे हैं। और नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमारा क्या है, गोइंग कॉन्सेप्ट। जब आप गोइंग कॉन्सेप्ट की बात करते हो तो हेडिंग आप लोग लिख लीजिए, हेडिंग लिख लीजिए गोइंग कॉन्सेप्ट। जब हम गोइंग कॉन्सेप्ट की बात करते हैं तो गोइंग कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग ध्यान से सुनिएगा, जो भी आपका बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, देखिए एक चीज़ जानिए, इस पृथ्वी पर कोई भी चीज़ शाश्वत नहीं है। शाश्वत का मतलब कोई भी ऐसी चीज़ ऐसी नहीं है जो हमेशा के लिए रहे, ठीक है, हमेशा के लिए कुछ नहीं है इस पृथ्वी पर, उसका एक्सपायरी टाइम है हर एक चीज़ का। जब कोई भी मनुष्य जब पैदा होता है तो सीधी सी बात है, एक निश्चित समय आने के बाद वो चला भी जाता है। कोई भी चीज़ रहे, चाहे बिल्डिंग है, चाहे मकान है, चाहे दुकान है, हर एक चीज़ का क्या है बेटा, एक्सपायरी टाइम है। लेकिन ये जो गोइंग कॉन्सेप्ट है ये कहता क्या है, ये कहता है कि जो हमारा बिजनेस है, जो हमारा क्या है बेटा, बिजनेस है, वो आपका अनसीन फ्यूचर तक रन करेगा। कब तक रन करेगा बेटा? अनसीन फ्यूचर तक क्या करेगा वो, रन करेगा। यानी एक ऐसा भविष्य जिसे आप देख नहीं सकते, एक ऐसा भविष्य जिसे आप क्या नहीं कर सकते, देख नहीं कर, देख नहीं सकते, उस भविष्य तक आपका बिजनेस क्या करेगा, रन करेगा। चाहे आप सोल प्रोपराइटर लेकर चलिए, चाहे आप पार्टनरशिप लेकर चलिए, चाहे आप क्या लेकर चलिए, कंपनी के लेकर चलिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब इसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। आप लोगों ने एक कंपनी का नाम सुना होगा एम डी एच, आप लोगों ने नाम सुना होगा टाटा, आप लोगों ने नाम सुना होगा रिलायंस, आप लोगों ने नाम सुना होगा अडानी, ठीक है। तो ये जो कंपनियों के नाम मैंने आप लोगों को लिखे हैं, ये सीधी सी बात है, आज दो चार साल, पाँच साल, दस साल, बीस साल पुरानी कंपनी नहीं है, ये जनरेशन टू जनरेशन चल रही हैं। अगर हम रिलायंस की बात करें तो रिलायंस की स्थापना धीरू भाई अंबानी ने की।
अपनी पूरी ज़िंदगी उन्होंने अपनी कंपनी चलाई। धीरू के बाद उनके बड़े बेटे, छोटे बेटे मिलकर अनिल अंबानी और मुकेश अंबानी मिलकर चलाए, और अब उनके बाद उनके जो पोते हैं आकाश अंबानी, ये मिलकर चला रहे हैं। आकाश के बाद उनका जो जनरेशन आएगा वो मिलकर चलाएगा। यानी कहने का मतलब ये देखो, जनरेशन से जनरेशन चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अनसीन फ्यूचर, जब धीरू ने बिजनेस स्टार्ट किया होगा तो क्या उन्होंने सोचा होगा कि उनकी तीन जनरेशन इस बिजनेस को चलाएगी? आंसर है नहीं। आंसर है नहीं, क्योंकि भाई सीधी सी बात है, बिजनेस क्या है, रिस्क ही है ना। कभी भी आपके फेवर में हो सकता है और कभी भी आपके फेवर में नहीं हो सकता, सीधी सी बात है। तो लेकिन फिर भी जो जनरल परसेप्शन होती है, वो जनरल परसेप्शन यही होती है कि बिजनेस आपका क्या करेगा, फॉर सीन फ्यूचर तक चलेगा, लॉन्ग टर्म तक चलेगा। अब लॉन्ग टर्म में कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है कि 10 साल, 20 साल, 30 साल, 40 साल, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। क्लियर हो गया बेटा? अब यहाँ पर दो अजम्पशन आती हैं, इसको थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये दो अजम्पशन अगर आपने डिनाई कर दी तो आपका बिजनेस 100% चलेगा। और दो अजम्पशन क्या हैं, किसी भी बिजनेस को बंद होने के दो कारण। किसी भी बिजनेस को बंद होने के कितने कारण बेटे? दो कारण। पहला कारण ये ओनर। पहला कारण कौन आपका? ओनर। जब मालिक स्वयं चाहे कि हमारा बिजनेस बंद हो जाए, जब मालिक स्वयं चाहता है कि हम अपने बिजनेस को अब हम नहीं चलाना चाहते, तो फिर दुनिया की कोई पावर उसे नहीं रोक सकती। और दूसरा, जब आपका लॉ चाहे, लॉ यानी क्या आपका? गवर्नमेंट। लॉ यानी क्या आपका? गवर्नमेंट। जैसे आप देखो बिहार में दारू बेचना क्या है, लीगल है कि इनलीगल है? इनलीगल है। लेकिन आज से बीस दस साल पहले लीगल था। आज से दस साल पहले क्या था? लीगल था। पॉलीथीन बेचना लीगल है कि इनलीगल है? इनलीगल है। लेकिन आज से पाँच साल पहले, छः साल पहले लीगल था। भी तो आप देखिए, तो ये दो कारण होते हैं जो बिजनेस को बंद कर सकते हैं। अदरवाइज और कोई तीसरा पॉइंट नहीं है जिसकी वजह से आप बिजनेस को क्या करो, बंद करो। ये आप जानो। अगर ओनर कहेगा कि मुझे अपना बिजनेस चलाना है और लॉ भी उसके फेवर में है, तो लॉस होने के बाद भी वो बिजनेस को चलाएगा। एग्जाम्पल, कोविड में देखो, आठ महीना, नौ महीना, एक साल, दो, एक साल, डेढ़ साल तक बिजनेस सारे बंद थे कि नहीं बंद थे? लॉस आ गया था कि नहीं लोगों के सर पे? आ गया था। लेकिन लोगों ने फिर से कम बैक किया कि नहीं किया? लोगों ने फिर से क्या किया? कम बैक किया। पॉइंट क्लियर हो रहा है? तो गोइंग कॉन्सेप्ट यही कहता है कि आपका जो बिजनेस है उसकी जो ड्यूरेशन होती है वो क्या होती है बेटा? अनलिमिटेड होती है।
पॉइंट क्लियर हो गया? ये पढ़ लेते हैं इसको। देखिए क्या लिखा है इसमें, कहता है going concept in accounting states that the business activity will be carried by any firm for the unlimited duration. This simply means that every business has a continuity of the life, hence it will not be dissolved shortly. This is the important assumption of the accounting as it provide a base of representative the assets value in the balance sheet. यानी जो आप बैलेंस शीट भी बना रहे हो ना बेटा, वो इसी बेस पे बनाते हो। ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, जो आप बैलेंस शीट भी बना रहे हो ना, इसी बेस पे बना रहे हो, क्योंकि आपका बिजनेस क्या करना है, चलाना है। अगर आपसे कोई एक सवाल पूछे कि ज़रा बताओ हम बैलेंस शीट क्यों बनाते हैं, ध्यान से सुनो, आपसे एक सवाल है, ज़रा बताओ बैलेंस शीट हम क्यों बनाते हैं, किस प्रिंसिपल के बेस पे बनाते हैं, तो आपका आंसर होना चाहिए कि सर हम गोइंग कॉन्सेप्ट के बेस पर अपने बैलेंस शीट को क्या करते हैं, प्रिपेयर करते हैं, बनाते हैं। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? पॉइंट क्लियर हो गया। इसीलिए हर साल आप एसेट साइड में मशीन दिखाते हो, लैंड दिखाते हो, फर्नीचर दिखाते हो, बिल्डिंग दिखाते हो, और उसमें आप पर्टिकुलर डेप्रिसिएशन माइनस करते हो। फिर अगले साल फिर वही कॉन्सेप्ट आप दोहराते हो, फिर से लैंड, बिल्डिंग, मशीन, फिर डेप्रिसिएशन, फिर माइनस, फिर अगले साल फिर वही कॉन्सेप्ट। यानी आपका बिजनेस क्या हो रहा है, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है। एसेट्स खरीद रहे हो, एसेट्स बेच रहे हो, डेप्रिसिएशन काट रहे हो। पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? ठीक है, अब यही एग्जाम्पल यहाँ पे भी दिया गया है कि आपने एक प्लांट और मशीनरी परचेज की है, कितने लाख रुपए की, दस लाख रुपए की, और इसका जो लाइफ है वो कितना साल है, दस साल। देखो मशीन का लाइफ दस साल है, बिजनेस का लाइफ दस साल नहीं है, क्योंकि दस साल के बाद हम नई मशीन खरीदेंगे, या हो सकता है दो तीन चार साल के बाद ही हम नई मशीन खरीद लें। एक बात बताइए, आप जब मोबाइल फ़ोन खरीदते हैं और मोबाइल फ़ोन में ये कह दे कि भैया ये दस साल तक चलेगा, तो क्या दस साल वही मोबाइल चलाते रहते हो? अरे हो सकता है दो साल तीन साल के बाद अपॉर्चुनिटी मिली, नया मोबाइल खरीद लिए, या ये भी हुआ कि मोबाइल ही ख़राब हो गया, या मोबाइल क्या कहते हैं आपका ड्यू टू एनी कॉज वो डैमेज हो गया, तो आपने नया मोबाइल खरीद लिया कि नहीं खरीद लिया? तो क्या बिजनेस बंद कर दिया कि मोबाइल ही चेंज कर दिया? बिजनेस चलने दिया और मोबाइल क्या कर दिया आपने, चेंज कर दिया। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अपने अगले कॉन्सेप्ट की तरफ चलते हैं। तो देखिए अब हमारा अगला कॉन्सेप्ट है बाबू मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट। इसको थोड़ा ध्यान से समझना है। और देखा जाए तो मनी मेजर कॉन्सेप्ट आप एक बार ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब आप कहोगे कि सर हम कब पढ़े हैं, आपने तो पढ़ाया ही नहीं है।
मैं बताऊं आपने कब पढ़ा है? आप जब Account की डेफिनेशन पढ़ रहे थे, आप जब कब पढ़ रहे थे, Account की डेफिनेशन पढ़ रहे थे, तो Account की डेफिनेशन में बेटा आपने एक टर्म्स पढ़ा था, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। आपने एक टर्म्स पढ़ा था क्या? फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। और फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में मैंने आपको बताया था कि फाइनेंस का मतलब ही है मनी को रिप्रेजेंट करना। फाइनेंस का मतलब ही है क्या आपका? मनी को रिप्रेजेंट करना। और इस मनी में आप तीन चीज़ों को देख सकते हैं, एक कैश, दूसरा कॉइन और तीसरा आपका क्या? Bank balance. तीसरा आपका क्या? Bank balance. इसको बैंक बैलेंस को बेटे हम लोग डिजिटल करेंसी भी कहते हैं। आजकल तो अपने इंडिया में डिजिटल करेंसी का धीरे धीरे जन्म हो चुका है। आप देखोगे अपने जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका एक बहुत बढ़िया चीज़ मुझे लगती है, उन्होंने कहा कि कोई भी चीज़ रातों रात नहीं मिलती, उसके लिए लॉन्ग टर्म प्लानिंग करने की आवश्यकता होती है। 2014 में जब वो आए थे तो सबसे पहले उन्होंने बैंक खाता खोला। बैंक खाता खोलने के बाद फिर आधार कार्ड बनवाया सबका, और आधार कार्ड बनवा नहीं, पहले आधार कार्ड बनवाया था, फिर बैंक खाता खोला था, और फिर दोनों को लिंक करवा दिया। और आज के टाइम में डिजिटल करेंसी को वो प्रमोट कर रहे हैं। सोचो 2014 में जब वो बैठे थे तभी उनके दिमाग में डिजिटल करेंसी चल रही होगी कि नहीं चल रही होगी? लेकिन डिजिटल करेंसी ऐसे नहीं कि रातों रात आ जाए, उसको लाने के लिए भी अभी बहुत काम करना बाकी है, क्योंकि हार्ड करेंसी से जो करप्शन होता है उसको रोका जाता, रोका जा सकता है। किसकी वजह से? डिजिटल करेंसी की वजह से। आप लोग जो स्कैन एंड पे करते हो ना, वो ट्रांसपेरेंट ट्रांजैक्शन होता है। ट्रांसपेरेंट ट्रांजैक्शन का मतलब मेरे Account से पैसा गया सर आपके Account में, मेरा Account का भी डिटेल गवर्नमेंट के पास जा सकता है और सामने वाले का भी डिटेल किसके पास जा सकता है? गवर्नमेंट के पास जा सकता है। जैसे सपोज करो आपके पास 5 लाख रुपया पैसा आया, मान लीजिए आपकी किसी भी एनिमी कंट्री से, ठीक है, कोई भी आपकी एनिमी कंट्री है, मान लीजिए पाकिस्तान। आप 24 घंटा इंतज़ार करिए, आपके घर पे ना सीबीआई वाले आ जाएं तो बताइएगा, 24 घंटा के अंदर अंदर आ जाएंगे कि भैया कहाँ से आया हो, पता चला पाकिस्तान से, काहे आया हो, जौन सवाल जवाब आपको देना पड़ेगा कि आप थक जाएंगे, आप बता नहीं पाएंगे। कारण क्या है कि वहाँ पे भाई सीधी सी बात है, इतना पैसा वो साले भिखारी लोग हमको पैसा दे रहे हैं, उनके पास खुद खाने को नहीं है, फिर भी वो हमको 5 लाख दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं? अभी तो देखो, तो ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए जो आप ट्रांजेक्शन करते हैं, और इसी ट्रांसपेरेंसी की वजह से आपका जो करप्शन होगा वो क्या हो जाएगा, डाउन हो जाएगा। ठीक है, तो मनी का मतलब ये तीन चीज़ें होती हैं, कैश प्लस कॉइन प्लस आपका क्या, बैंक बैलेंस। तो इन तीनों में से कोई भी एक चीज़ अगर इफेक्ट कर रही है ट्रांजेक्शन को, या इन तीनों में से आप किसी से किसी के साथ ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, तो उसको आप क्या कहोगे, फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन कहोगे। उसको आप क्या कहोगे बेटा, फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन कहोगे। और उसी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन को आप मनी में मेज़र करोगे। आप उसी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन को किसमें मेज़र करोगे, मनी में मेज़र करोगे। जैसे सपोज करो आप जब केला लेने जाते हो तो क्या कहते हो, एक किलो केला दे देना, एक लीटर दे देना, नहीं नहीं सर एक दर्जन दे देना, है ना। जब आप कोई भी लिक्विड सामान लेने जाते हैं तो उसमें आप क्या कहते हैं, एक लीटर दे देना, या बहुत प्रसिद्ध है कि सर एक किलो भी दे देना, वहाँ पे दोनों मिक्स होता है। आप ऑयल लेने जाते हो तो ये नहीं कहते हो कि एक लीटर दे देना, आप कहते हो भैया एक किलो वाला दे देना। लीटर और किलो में आपका दो सौ, अ, शायद पचास पचास ग्राम का अंतर रहता है। ठीक है, तो हर एक चीज़ के मापने का क्या है बेटा, मेज़रमेंट है कि नहीं है? हर एक चीज़ के मापने का मेज़रमेंट है। तो ठीक उसी प्रकार जब आप ट्रांजेक्शन को मापेंगे तो किस में मापेंगे, पैसे में ही तो मापेंगे। किसमें मापेंगे, पैसे में। और इंसान की, अ, जो वैल्यू होती है वो भी तो आप पैसे में ही तो मापते हैं। कोई व्यक्ति करोड़पति है, लखपति है, है ना, भले वो एक नंबर का गिरा हुआ इंसान है, फिर भी लोग उसके साथ फ़ोटो खिंचाते हैं, फिर भी लोग कहते हैं अरे भैया बहुत सही आदमी है, भले दुनिया उनको गरिया रही है। यही तो कॉन्सेप्ट है, पैसा ही तो सब कुछ है। पढ़िए ज़रा क्या लिखा है इसमें, क्या लिखा है, कहता है कि the money measurement concept assume, the money measure concept assume that the business transaction are made in the terms of the money, that is in the currency of the country. हमारे देश में कौन सी करेंसी चलती है बेटा? हमारे देश में क्या चलती है, रुपया चलता है, रुपीस चलता है ना। पहले ये सिंबल आपका ऐसे था, फिर इसको कन्वर्ट करके ऐसे बना दिया गया, ठीक है। फिर क्या कहता है, इन इंडिया, इन इंडिया अभी भी है लेकिन ठीक है, कहता क्या है, in India such transaction are made in the terms of the rupees, hence as per the money measurement concept transaction that can be express in the terms of the money should be recorded in the books of the account. यानी जिस भी ट्रांजेक्शन को आप मनी में मेज़र कर सकते हैं, ध्यान से सुनिएगा, जिस भी ट्रांजेक्शन को आप मनी में मेज़र कर सकते हैं उनको आपको क्या करना है, रिकॉर्ड करना है। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? एग्जाम्पल भी दिया है यहाँ पे, कहता है कि आपने गुड्स सोल्ड किया कितने रुपए में, दस हज़ार रुपये में।
और आपने परचेज ऑफ रॉ मटेरियल कितना किया, पाँच हज़ार का। रेंट पेड किया आपने कितने का, दो हज़ार का। लिखा भी है आगे, express in the terms of the money, hence this transaction can be recorded in the books of the account. बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो एक छोटा सा एग्जांपल आपसे मैं डिस्कस करता हूँ। जैसे सपोज करो कि आप लोगों का मान लीजिए आज बर्थडे है, ठीक है, मान लो एक दूसरे को हैप्पी बर्थडे बोलो, ठीक है, चलो। तो जब आप बर्थडे की बात चढ़ी ही है, बर्थडे की बात जब चली ही है, तो सीधी सी बात है गिफ्ट की भी बात चलेगी। अब मान लीजिए मैंने आप लोगों को गिफ्ट दिया, ठीक है, मान लीजिए गिफ्ट दिया, बेटा मानना ही है, तो क्या उस गिफ्ट को आप लोग अपनी कॉपी में रिकॉर्ड करोगे? नहीं नहीं, अभी नहीं, थोड़ा करो इंतजार, है ना। तो कहने का सीधा मतलब है आप उसको रिकॉर्ड नहीं करोगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप उसको मनी में मेज़र नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, वही चीज़ आप दुकान से खरीद के लेके आओ तो फिर आप उसे फिर क्या करोगे, रिकॉर्ड करोगे। क्लियर हो गया भैया? हम्म। फिर तो भी नहीं करेंगे। दिस इज दिस देखो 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 मेरी बात सुनो, बिजनेस का कभी भी बर्थडे नहीं मनाया जाता, पहले तो ये जानो। आप ह्यूमन हैं, आप ह्यूमन हैं, ठीक है। और ह्यूमन आपको भी पता है कि ह्यूमन कभी भी, कल ही बताया था मैंने कि आप सिर्फ बुक कीपिंग करते हैं, अकाउंटिंग नहीं करते, कल बताया था आपको, ठीक है ना बेटा। मेरी बातों को थोड़ा सा ध्यान रखा करिए आप लोग। आओ आगे देखते हैं। तो अब हम अपने तीसरे, अ, अगले प्रिंसिपल पर चलते हैं, अगले कॉन्सेप्ट पे चलते हैं। बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है ये, ध्यान से सुनिएगा। इसका नाम क्या है आपका, अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट। तो अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। इसको हम हिंदी में कहते हैं लेखांकन अवधि भी कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा, लेखांकन अवधि। देखिए एक चीज़ जानिए बेटा, किसी भी चीज़ को, जैसे आप कहते हो कि सर मुझे नेट रिजल्ट पता करना है, सर मुझे अपना नेट फाइनेंशियल पोजीशन भी पता करना है, ठीक है, नेट फाइनेंशियल पोजीशन भी पता करना है, सर मुझे कंपैरिजन भी करना है, मुझे क्या करना है, कंपैरिजन भी करना है। तो इन सबको करने के लिए ना बेटा आपको एक फिक्स्ड पीरियड को, फिक्स्ड पीरियड में डाटा क्लासीफाई करना पड़ेगा। एक फिक्स्ड पीरियड में डाटा क्या करना पड़ेगा, क्लासीफाई करना पड़ेगा। एक चीज़ जानिए बेटा, क्या बोला मैंने, एक फिक्स्ड पीरियड में डाटा क्लासीफाई करना पड़ेगा। अब आपके सामने मैं कुछ बातें लिख रहा हूँ, इसको आप लोग ज़रूर लिखिएगा, ठीक है।
अपनी कॉपी में ज़रूर लिखिएगा, ध्यान देंगे। जब आप जर्नल एंट्री की बात करते हो बाबू, जब आप किसकी बात करते हो, जर्नल एंट्री की बात करते हो, तो जर्नल एंट्री आपका डे टू डे रिकॉर्ड किया जाता है, ठीक है। डे टू डे क्या किया जाता है, रिकॉर्ड किया जाता है। जब आप लेज़र की बात करते हो तो इसको आप मंथली रिकॉर्ड करते हैं। कैसे रिकॉर्ड करते हैं, मंथली रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है। जब आप ट्रायल की बात करते हैं, जब आप किसकी बात करते हैं, ट्रायल की बात करते हैं, तो ट्रायल भी आपका क्या किया जाता है, एंड ऑफ ईयर रिकॉर्ड किया जाता है। ट्रेडिंग, ट्रेडिंग और पीएल की बात करते हैं तो ये भी कब बनाया जाता है, एंड ऑफ ईयर रिकॉर्ड किया जाता है। और जब आप बैलेंस शीट की बात करते हैं तो बैलेंस शीट आपका पर्टिकुलर डेट पर बनाया जाता है। कब बनाया जाता है बेटा, पर्टिकुलर डेट पर, यानी एक निश्चित दिन पर बनाया जाता है, ठीक है। मंथ डे टू डे का मतलब एक एक दिन हो गया, मंथली मतलब तीस दिन हो गया, एंड ऑफ द ईयर का मतलब होता है बेटा जनरली ट्वेल्व मंथ। जनरली कितना मंथ आपका, ट्वेल्व मंथ, ठीक है। और ये जो पर्टिकुलर डेट है इसको हम लोग क्या कहते हैं, साल के आखिरी वाला दिन। क्या कहते हैं आपका, साल के आखिरी वाला दिन। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अब यहाँ पर कुछ चीज़ें और, और समझिए। Particular date, last date, generally ये क्या होता है आपका, लास्ट डेट होता है, ठीक है, last days of year, last day of year, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा, जब आप अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट की बात करते हो तो अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट कहता है कि हम ट्रांजैक्शन को दो पीरियड में रिकॉर्ड करेंगे। हम ट्रांजैक्शन को कितने पीरियड में रिकॉर्ड करेंगे, दो पीरियड में रिकॉर्ड करेंगे। एक होगा हमारा फाइनेंशियल पीरियड, एक होगा हमारा क्या बाबू, फाइनेंशियल पीरियड, या फिर एक होगा हमारा कैलेंडर पीरियड। एक होगा हमारा क्या, कैलेंडर पीरियड। फाइनेंशियल पीरियड की जो स्टार्टिंग है वो एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक चलती है, और कैलेंडर की जब हम बात करते हैं तो ये एक जनवरी से लेकर इकतीस दिसंबर तक होती है, ठीक है बेटा, समझ में आ गया। अब मेरी बात सुनिए ध्यान से।
अगर आप 1 जनवरी से 31 दिसंबर बात करते हैं तो ये अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया पीरियड है, ये अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया पीरियड है। और अगर आप 1 अप्रैल से 31 मार्च की बात करते हो तो ये हिंदू सभ्यता के द्वारा बनाया गया पीरियड है, ये आप जानिए। और जितने भी, ध्यान से सुनना, जितने भी गवर्नमेंटेड रिकॉर्ड होते हैं, जितने भी आपके क्या होते हैं, जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं, कौन से ऑर्गेनाइजेशन सर? रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन। क्या बोला मैंने? रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन। जितने भी आपके एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन हैं, जितने भी आपके क्या होते हैं बेटा, एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन हैं, या जितने भी आपकी कंपनी हैं, ठीक है, रजिस्टर्ड कंपनी है तो रजिस्टर्ड ही है, या जितने भी आपके क्या हैं बेटा गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है या गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हैं, सब के सब कौन सा फॉलो करेंगे, भारतीय वाला या अंग्रेजों वाला? Obviously we are a Indian तो फॉलो द इंडियन कैलेंडर, यानी 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक। सर ये अंग्रेज वाला कौन फॉलो करते हैं? अंग्रेज वाला कौन फॉलो करते हैं बेटा? अंग्रेज वाला फॉलो करते हैं छोटे ऑर्गेनाइजेशन, छोटे ऑर्गेनाइजेशन यानी सोल प्रोपराइटर, ये छोटे ऑर्गेनाइजेशन या जो कि अनरजिस्टर्ड होते हैं, जो कि क्या होते हैं, अनरजिस्टर्ड होते हैं। क्लियर हो गया बेटा? ठीक है, समझ में आ गया इन लोगों को इनका कॉन्सेप्ट। आइए, समझ में आ गया। चलिए देखिए, फाइनेंशियल पीरियड आपके रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन आपके बनाते हैं। एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन, एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन में स्कूल हो गया, कोचिंग हो गया, या जो भी आपके जैसे कहते हैं ना सत्र चल रहा है, ठीक है, सत्र, और कंपनी हो गई, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हो गए, ये आपके फॉलो करेंगे। एजुकेशन भाई आपका एजुकेशन सिस्टम भी देखो ना, जब तक आप 12 में थे तो कब कब तक पढ़ते थे? 1 अप्रैल से आपकी स्टार्टिंग हो जाती थी और मार्च तक आपका पेपर ऊपर ख़त्म हो जाता था, रिजल्टो आ जाता था। याद आया कुछ? तो आप लोग खुद क्या फॉलो कर रहे हो? कैलेंडर फॉलो, फाइनेंशियल फॉलो करके आ रहे थे।
इनको बनाने के लिए आपको फिक्स पीरियड चाहिए होता है। हाँ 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 हाँ। देखो एक चीज़ जानो बेटा, एक चीज़ जानो, भारत, अ, अपने, अ, अगर हम इसकी बात करें, यूनिवर्स की बात करें, ध्यान से सुनिएगा, हर चीज़ की आपने लंबाई चौड़ाई मापी है। आप पृथ्वी से लेकर चंद्रमा की दूरी, पृथ्वी से लेकर सूरज की दूरी, पृथ्वी से लेकर इस ग्रह की दूरी, सब आपको पता है। लेकिन आपको पता है आज तक समुद्र कितना गहरा है, इसकी कोई गहराई नहीं नाप पाया है। मतलब हम अन-, मतलब हम अंतरिक्ष, अंतरिक्ष तक पहुँच चुके हैं, लेकिन आप ये जानो कि हम लोग समुद्र तक नहीं जा सकते, पूरा कितना गहरा है वो नहीं आप, आ, पता कर पाए हैं। नहीं, कारण क्या है कि आप उसको आप बांध ही नहीं पाए हो ना, आप बांध ही नहीं। मैंने क्या कहा कि आपको ट्रांजैक्शन पता करना है तो आपको एक क्राइटेरिया सेट करना पड़ेगा, तो आप जब सेट नहीं कर पाए तो आप मापोगे कैसे, ये भी तो देखो। चलो आओ पढ़ते हैं कंपेरिजन। हाँ आइए देखते हैं। कहता है कि accounting period concept state that all the transaction recorded in the books of the account should be based on the assumption that the profit of these transaction is to be ascertained for the spec-, specified period. देखिए साफ-साफ लिखा है specified period. Hence this concept said, uh, say that balance sheet and the profit and loss of the business should be prepared at the regular interval. मतलब एक निश्चित अंतराल पे आपको उसको क्या करना है, बनाना है। एक निश्चित अंतराल पे उस, आपको उसको क्या करना है, बनाना है। ठीक है, आगे देखिए, this is the important for the different purpose like a calculation of the profit and losses, tax calculation, ascertain the financial position etc. Also this concept assume that the business, business indefinite life divided into the two part. जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जो गोइंग कॉन्सेप्ट है वो बिजनेस की लाइफ को क्या करता है, नहीं नहीं बिजनेस की लाइफ को एक्सप्लेन ही नहीं करता ना, तो कहता है कि हमारा बिजनेस फॉरसीन फ्यूचर तक चलेगा, अनलिमिटेड चलेगा ना। तो अनलिमिटेड है तो फिर भी तो हमें उसका, अ, भाग बांटना पड़ेगा ना, तभी तो हमें profit loss, balance sheet, financial position ये सब पता चलेगा। फिर कहता है these part are term as the accounting period, यानी जो हम उस पार्ट में बांट रहे हैं उसी पार्ट को हम क्या कहेंगे, अकाउंटिंग पीरियड कहेंगे।
It can be the one month, three month, six month E T C. ये एक महीना, तीन महीना, छः महीने के हिसाब से बांटा जा सकता है, लेकिन हम जो फॉलो करते हैं यूजली, देखिए शब्द क्या लिखा है, usually one year is a consider. आपका मन करता है तो आप एक महीना, तीन महीना, पाँच महीना, छः महीना, जो आपको मन कर रहा है वो करिए, लेकिन यूजली हम लोग जो फॉलो करते हैं वो वन अकाउंटिंग पीरियड फॉलो करते हैं। वो आपका क्या हो सकता है, कैलेंडर भी हो सकता है और आपका क्या हो सकता है, फाइनेंशियल भी हो सकता है। कैलेंडर एक जनवरी से स्टार्ट होता है, इकतीस दिसंबर को ख़त्म होता है, और फाइनेंशियल आपका कब से स्टार्ट होता है, एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक आपका क्या होता है, ख़त्म होता है। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बात समझ में आ गई बेटा? चलिए फिर अब अगले कॉन्सेप्ट की तरफ चलते हैं, और हमारा अगला कॉन्सेप्ट है आपका रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट। अरे बेटा यहाँ पे थोड़ा सा कर दीजिएगा, यहाँ पे दिसंबर होगा, ठीक है, एक अप्रैल से इकतीस मार्च, ठीक है। आइए अगला देखते हैं रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट। देखिए रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट और अक्रूवल कॉन्सेप्ट दोनों एक दूसरे के विरोधात्मक बातें करते हैं। अक्रूवल क्या कहता था? अक्रूवल क्या कहता था कि ट्रांजैक्शन कैश में हो या क्रेडिट में हो रिकॉर्ड कर लो। लेकिन रियलाइजेशन कहता है कि जब आपको वास्तव में पैसा मिल जाए तब रिकॉर्ड करो, जब आपको वास्तव में पैसा मिल जाए। यानी आप सपोज करो कि आपने, आपने, जैसे मान लीजिए मैं अपनी बात करता हूँ, ठीक है, मेरी क्लास में दस बच्चे थे। अब दस बच्चे जब थे तो मैंने उनसे कहा था कि बेटा आपको एक एक हज़ार रुपया देना है। एक महीना पढ़े, एक महीना के बाद सारे के सारे चले गए, बिना पैसा दिए, बिना पैसा दिए। अब बताओ क्या रिकॉर्ड करें कि ना करें? रिकॉर्ड करते हैं तो लॉस दिखेगा, रिकॉर्ड नहीं करते हैं तो किताबें अच्छी दिखेंगी, लॉस नहीं दिखेगा। अब बताइए क्या करें, रिकॉर्ड करेंगे या ना करें? आइए रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट को देखते हैं। देखिए रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट क्या कहता है, the terms of the realisation. Realisation मतलब क्या होता है बेटा? वसूल होना ना। रियलाइजेशन का मतलब क्या होता है? वसूल। अगर आपको याद हो तो आप लोगों ने पार्टनरशिप नाम का एक चैप्टर पढ़ा हुआ है, जहाँ पे आप पढ़ते थे डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप। तो डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप में आप लोगों ने एक Account पढ़ा था, रियलाइजेशन Account. याद आया?
रियलाइजेशन Account पढ़ते थे आप। तो रियलाइजेशन Account इसी रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट के बेस पे बनाया जाता है। ध्यान से सुनिए, रियलाइजेशन Account किस कॉन्सेप्ट पे बनाया जाता है? रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट के बेस पे बनाया जाता है। या आप ये भी कह सकते हो कि जब कंपनी का लिक्विडेशन होता है या कोई भी कंपनी का जब समापन होता है तो उस केस में हम इस रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट को क्या करते हैं बाबू, फॉलो करते हैं। क्यों? क्योंकि वास्तविक में आपको कितना पैसा आ रहा है या वास्तविक में आपके पास पैसा कितना जा रहा है। ध्यान से सुनिएगा, वास्तव में आपके पास कितना पैसा आ रहा है या वास्तव में आपके पास कितना पैसा जा रहा है। ध्यान से सुनिए एक चीज़ और, जब आप एसेट्स की बात करते हो तो आपको एक्चुअल कैश रिसीव से मतलब होना चाहिए, एक्चुअल कैश रिसीव से मतलब होना चाहिए। लेकिन जब आप लाइबिलिटी की बात करते हो, जब आप किसकी बात करते हो, लाइबिलिटी की बात करते हो।